देखिए आज हम लोग करेंगे प्रेक्टिस सेट नंबर आठ, ठीक है, जो कि आपके हिंदी के स्पेशल क्वेश्चन इस वीडियो में शामिल हैं। सो वेरी इंपॉर्टेंट है शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 एवं pet एग्जाम 2022 के लिए, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। चलिए देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन। सो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। देवनागरी लिपि में 11 स्वर और 41 व्यंजन होते हैं, जबकि गुरुमुखी लिपि पंजाबी भाषा की लिपि है और ब्राह्मी प्राचीन भाषा है, ठीक है। तो आप नोट भी कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है आपका प्रेक्टिस सेट। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। पहला है, मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ, मैं उनका धन्यवाद करता हूँ, मैं उनको धन्यवाद देता हूँ, मैं उन्हें धन्यवाद करता हूँ। तो ऑप्शन ए सही होगा, मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ, वाक्य शुद्ध है, जबकि प्रश्न के अन्य विकल्प अशुद्ध हैं। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो, तो ऑप्शन बी यानी कुलीन। देखिए अच्छे कुल में उत्पन्न होने वाले को कुलीन कहते हैं, जबकि एक ही वर्ण या जात के लिए जैसे ब्राह्मण या क्षत्रिय अथवा समान या सदृश के लिए सवर्ण शब्द यानी कुलीनों के लक्षण गुण अथवा संस्कार के लिए अभिजात शब्द तथा सर्वोत्तम मुख्य प्रधान बहुतों की अपेक्षा अच्छा के लिए श्रेष्ठ शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जिसके समान कोई दूसरा ना हो, तो ऑप्शन सी अनुपम। देखिए जिसके समान कोई दूसरा ना हो उसे अनुपम कहते हैं। अनुपम का अर्थ है तुलना रहित, अर्थात जिसकी किसी से तुलना ना की जा सके, जबकि असमान का अर्थ है जो किसी के समान न हो तथा सर्वश्रेष्ठ का अर्थ है सबसे उत्तम। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, करुण का विलोम, तो ये करुण का होगा निष्ठुर, ठीक है। कड़ा का विलोम मुलायम तथा निर्दयी का विलोम दयावान होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, मनोरम का संधि विच्छेद, तो ऑप्शन डी मन धर रम, इसमें विसर्ग संधि है, ठीक है। कौन सी संधि है? विसर्ग संधि है, ये ध्यान दीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष में कौन सा समास है? तो ऑप्शन सी अव्ययी भाव। देखिए प्रत्यक्ष में अव्ययी भाव समास है, जब समास में पहला पद अव्यय और दूसरा पद संज्ञा होता है वो अव्ययी भाव समास कहलाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, में मर्दानी शब्द का अर्थ, तो ऑप्शन सी पुरुषत्ववान, ठीक है। इसे वीरता, सूरता अथवा वीरोचित भी कहा जाता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जो अपने कर्तव्यों को न जानता हो उसे कहेंगे कर्तव्यहीन। देखिए, जो अपने कर्तव्य को न जानता हो उसे कर्तव्यहीन कहते हैं, जबकि कि कर्तव्य विमूढ़ का अर्थ है भौचक्का होना या हक्का बक्का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा स्त्रीलिंग है? तो ऋतु, ठीक है, अन्य क्या है? पुल्लिंग शब्द है। चलिए अगला प्रश्न है, अपने कथन की सत्यता डैश कीजिए, प्रमाणित कीजिए, ठीक है। उपयुक्त शब्द कौन सा होगा? प्रमाणित का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेमचंद का एक सशक्त उपन्यास गोदान है। तो ऑप्शन सी सामाजिक। देखिए प्रेमचंद का सशक्त उपन्यास गोदान एक सामाजिक उपन्यास है, ठीक है। उच्च तथा निम्न वर्ग का वर्णन इसमें किया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित शब्द समूह में तीन के अर्थ समान बेमेल शब्द का चयन कीजिए। तो ऑप्शन सी यानी दूध। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न नृत्य का तद्भव रूप होगा। तो ऑप्शन सी यानी नाच। नाच होगा जो शब्द संस्कृत से उत्पन्न या विकसित हुए हैं, अपना रूप परिवर्तित करके हिंदी शब्दावलियों में आ गए, उन्हें तद्भव कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिर्जापुर जनपद के प्रख्यात हिंदी आलोचक का नाम। तो वो था रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। ये टाई पंद्रह क्वेश्चन, टॉप पंद्रह क्वेश्चन आपको हम दे रहे हैं वीडियो में, ठीक है। इसमें से कितने क्वेश्चन आप कर सकते हैं इसको कमेंट बॉक्स में हमें लिख के जरूर बताना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।